नमस्कार दोस्तों, मैं Vikash Shakya एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। और आज हम डिस्कस करेंगे Logical Operators के बारे में। Logical Operators में से एक ऑपरेटर कल हमने डिस्कस किया था जो था double equals to operator. Logical operator वो ऑपरेटर होते हैं जहां पर आपको कोई डिसीजन जब लेना हो, राइट, जैसे कोई चीज़ किसी चीज़ से बड़ी है, कोई चीज़ किसी चीज़ से छोटी है, कोई चीज़ किसी चीज़ के बराबर है या नहीं है, these are the logical things. अगर कोई चीज़ किसी चीज़ से बड़ी है तो ये होना चाहिए, ये चीज़ इससे छोटी है तो ऐसा होना चाहिए, बड़ी है तो वैसा होना चाहिए। सो ये जहाँ पे डिसीजन मेकिंग के काम आते हैं जो ऑपरेटर, उनको हम कहते हैं logical operators. So logical operators are used with the decision control statements. Decision control statements if statement के साथ, if else statement के साथ, स्विच केसेस के साथ यूज होते हैं। ये है क्या, ये हम समझेंगे, लेकिन इससे पहले हम Logical Operators और उसकी परफॉर्म करने के तरीके को समझेंगे कि कैसे वो परफॉर्म करते हैं अपना काम। ठीक है, जैसे सबसे पहले हम एक ऑपरेटर देखेंगे, चार ऑपरेटर्स हम देखेंगे यहाँ पे। एक तो ये होता है एंड ऑपरेटर, इसको एंड ऑपरेटर कहते हैं। इसके बाद आता है और ऑपरेटर, इसको ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, इसको और ऑपरेटर कहते हैं, राइट। और तीसरा ऑपरेटर होता है आपका ग्रेटर देन, चौथा ऑपरेटर होता है स्मॉलर देन, उसके बाद greater than equal to, smaller than equal to, ठीक है, ये ऑपरेटर्स हैं, greater than equal to, smaller than equal to और not operator, ये भी है। इसको कहते हैं निगेशन और नॉट ऑपरेटर, ठीक है। तो ये ऑपरेटर्स हैं जो Logical Operators कहे जाते हैं, जो किसी न किसी लॉजिक को इंप्लीमेंट करने के लिए यूज किए जाते हैं। डिसीजन मेकिंग के लिए ही आप लॉजिक यूज करते हो। लॉजिक आप क्यों कब यूज करते हो? जब आपको कोई डिसीजन लेना हो, किसी चीज़ को सही या गलत साबित करना हो, तो वहां पर लॉजिक आता है। लॉजिकल डिसीजन लेते समय ही हम इन ऑपरेटर्स का या इन ऑपरेशंस का एंड और smaller than, greater than, right. जैसे मुझे डिसीजन लेना हो, मुझसे कहा गया हो कि क्लास में जब प्रेयर होगी तो सबसे पहले जो छोटा लड़का होगा, छोटा बच्चा होगा, उसको आगे लगाएंगे, जो बड़े बच्चे होंगे वो पीछे खड़े होंगे। सो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एक बच्चा मेरे आगे आ जाता है, वो कहता है सर मैं सबसे पहले लगूंगा। मैं देखता हूँ नहीं, तुम सबसे बड़े छोटे तो नहीं लग रहे, कोई और तो नहीं है, अगर वो छोटा है तो आओ तुम पहले आ जाओ, तुम पीछे जाओ। दूसरा आया, दूसरे से कंपेयर किया, अच्छा तुम अभी भी तुम छोटे हो, तुम बड़े हो, तुम पीछे जाओ। तीसरा आया, अच्छा तुम, तुम तो इससे छोटे हो तो तुम तीसरे वाले तुम पीछे जाओ, ये यहाँ लगेगा। तो ऐसे जो डिसीजन मेकिंग होती है किसी एक लॉजिक के बेसिस पे, छोटा है बड़ा है, राइट, तो उस केस में हम क्या करते हैं, इन ऑपरेटर्स का यूज करते हैं। उसके लिए रियल लाइफ में इस तरह के जो डिसीजन होते हैं और इस तरह का कोई अगर ऑपरेटर, अ, कोई हम, अ, प्रोग्राम बनाते हैं या कोई ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं या कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं, तो वहां पर इन ऑपरेटर्स को हम उस कंडीशन में यूज करते हैं जहां पर ऐसे लॉजिक इंप्लीमेंट करने हो, राइट। तो सबसे पहले हम देखते हैं, सबसे पहला जो ऑपरेटर है एंड ऑपरेटर। एंड ऑपरेटर का मतलब होता है एक कंडीशन और दो कंडीशन या तीन कंडीशन या कितनी भी कंडीशंस हो, जब तक वो सारी कंडीशंस ट्रू नहीं हो जाती, आई रिपीट, जब तक वो सारी कंडीशंस ट्रू नहीं हो जाती, यानी सभी कंडीशंस जब तक सही नहीं होती, तब तक वो पूरा का पूरा स्टेटमेंट ट्रू नहीं होगा। जैसे अगर कोई मुझसे कहे कि तुम्हें किसी बच्चे का एडमिशन लेना है, ठीक है, अपने कॉलेज में उस बच्चे का एडमिशन तभी होगा जब उसके पास ग्रेजुएशन की डिग्री हो, ठीक है, उसके पास ग्रेजुएशन का टीसी हो, ट्रांसफर सर्टिफिकेट हो, उसके परसेंटेज मार्क्स 75% से ज़्यादा हो, उसके मैथमेटिक्स में 80% से ज़्यादा हो। ये सारी कंडीशंस जब तक फॉलो नहीं होंगी तब तक ये बच्चा हमारे कॉलेज में एडमिशन नहीं लेगा। तो यहाँ पे चारों कंडीशंस ट्रू होनी चाहिए, 80% से ज़्यादा मैथ्स में होने चाहिए, साथ में 75% थ्रू आउट होने चाहिए, साथ में उस बच्चे का ट्रांसफर सर्टिफिकेट होना चाहिए उसके पास, और साथ में वो ग्रेजुएट होना चाहिए। ये चारों कंडीशन जब तक ट्रू नहीं होंगी तब तक मैं उसका एडमिशन नहीं लूंगा। तो जहां पे इस तरह की डिसीजन मेकिंग है, जहां पे कि सारी कंडीशंस ट्रू होनी चाहिए, वहां पे एंड ऑपरेटर का हम यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऐसे देखिए, जैसे सपोज करिए कि हम चार वेरिएबल ले लेते हैं, या एक ले लेते हैं इंट ग्रेजुएट, ठीक है, इसको कर देते हैं वन, वन का मतलब ने ग्रेजुएशन किया है, ठीक है। उसके बाद आता है इंट, दूसरा होता है, दूसरी चीज है percentage, float maths percentage is equal to seventy six point seven eight, ये उसके परसेंटेज थे। Float overall percentage is equal to कितना, ओवरऑल परसेंटेज इसके थे 70.34, इतना हो गया। ओवरऑल परसेंटेज 70.34 थे, मैथ्स के परसेंटेज 76.78 थे, ग्रेजुएट वो था, साथ में इंट टीसी रेडी और नॉट, तो अगर रेडी है तो वन कर दिया, ठीक है। तो इतनी चीजें हमने दे रखी हैं, ठीक है। अभी इन चीजों को एक्सेप्ट भी करा सकते हैं हम। यूजर से इनपुट कैसे लेते हैं, ये इफ एल्स कंडीशन के समझने के बाद, लॉजिकल ऑपरेटर समझने के बाद हम उसको समझेंगे। हालांकि आप जानते होंगे स्कैन एफ वगैरह आपने यूज किया होगा, अगर कोई बात नहीं, वो बहुत सिंपल सा है, अगर आप अपने आप से भी पढ़ के देख रहे हैं तो उसको कोई दिक्कत नहीं है, अदरवाइज मैं उसको समझाऊंगा जरूर, स्कैन एफ हो या जो भी हो, जो भी आपको यूजर से इनपुट लेने वाली चीज़ है वो सारी चीज़ें हम करेंगे, राइट। बट अभी आपको ये चीज़ें समझाने के लिए मैं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ इसके बाद हम उसी पे आएंगे क्योंकि उसमें अब और ज़्यादा देर नहीं कर सकता मैं, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रेजुएट है कोई, मैथ्स के परसेंटेज उसके इतने हैं। अब मुझे क्या करना है, मुझे ये चेक करना था कि किसी व्यक्ति का एडमिशन मैं तभी लूंगा, किसी बच्चे का एडमिशन मैं तभी लूंगा जब उसकी ये चारों कंडीशन उसके लिए ट्रू होती हों। इसका मतलब है कि if graduate is equal to one हो, यानी ग्रेजुएट हो वो, और हर एक कंडीशन को आप बेटर है कि इस तरीके से बंद करते चले जाएं ब्रैकेट के अंदर। एंड जहां पर हमें एंड की बात हो, जहां पे सारी कंडीशंस ट्रू करनी हो, एक कंडीशन के बाद दूसरी भी ट्रू चाहिए हो, वहां एंड का यूज करेंगे। And maths percentage is greater than seventy six, seventy five, seventy five percent से ऊपर चाहिए, seventy five point zero, and overall percentage greater than seventy point zero. इसको भी यहाँ बंद कर लेते हैं, राइट। ये ध्यान दीजिएगा, ये जो ब्रैकेट्स में हम बंद कर रहे हैं ना, वो ब्रैकेट सही से बंद होने चाहिए। जितने ओपन ब्रैकेट्स हैं उतने ही क्लोज ब्रैकेट भी होने चाहिए at the end. And TC ready, ठीक है। यहाँ पे हमने इतनी चीजें देख ली। अगर इतनी चीजें हैं तो ही क्या होगा कि हम एडमिशन लेंगे, ठीक है। तो एंड कंडीशन में क्या हुआ, प्रिंट एफ, अगर इतनी चीजें हो गई तो मैं क्या करूंगा, print F you are welcome, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है तो हम क्या करते हैं, तो इफ के साथ एक चीज और यूज की जाती है, एल्स। एल्स का मतलब होता है कि अगर इफ वाली कंडीशन ट्रू नहीं है तो बंदे को हमें मना कर देना है, ठीक है। जैसे कि किसी इनमें से कोई एक चीज नहीं है उसके पास, जैसे टीसी रेडी नहीं है, तो ये जो एंड कंडीशन है वो फेल कर जाएगी, क्योंकि सारी कंडीशंस का ट्रू होना जरूरी है। अगर ये ट्रू है प्लस ये ट्रू है प्लस ये ट्रू है प्लस ये भी ट्रू है तो ही ये पूरा स्टेटमेंट ट्रू होगा, ठीक है। और इफ के अंदर उसे ट्रू ही चाहिए होता है किसी भी स्थिति में एग्जीक्यूट करने के लिए। अगर वो ट्रू नहीं है तो एल्स पार्ट में चला जाएगा। अगर आपने एल्स लिखा है, ये एल्स जरूरी नहीं है इफ के साथ लिखना, आप सिर्फ इफ पे रुक सकते हैं, एल्स जरूरी नहीं है। एल्स तब जरूरी होता है जहां पे डिसीजन इस तरीके से लेना हो। जैसे अब यहाँ पे मुझे मना करना है कि नहीं तुम्हारा एडमिशन नहीं हो सकता, print F you can not take admission till all conditions met, ठीक है। तो ये इस तरह से कर सकते हैं हम। तो इफ कंडीशन में ये देखा हमने एंड ऑपरेटर के साथ, ये ट्रू होना चाहिए, ये ट्रू होना चाहिए, ये भी ट्रू होना चाहिए, ये भी ट्रू होना चाहिए। तो graduate is equal to one ये ट्रू आएगा क्योंकि ग्रेजुएट तो वन है ही, डबल इक्वल्स का यूज हम करते हैं। और मैंने आपको एक बात बताई थी कि आपको यहाँ पे one is equal to graduate ऐसे यूज करना चाहिए, लेफ्ट हैंड साइड पे लिखनी चाहिए वैल्यू, और यहाँ पे one is equal to T C ready ऐसे लिखनी चाहिए, ठीक है। अब हम इसको कंपाइल करेंगे, C M D let me.
Me go to the C programming, यहाँ पे आए कंट्रोल सी एंड देन यहाँ पे C D space control V हो गया, सी एल एस और यहाँ पे C L test code dot C. Okay, C L को ये नहीं पहुँच पहचान पा रहा, वाई? बिकॉज मेरे को ये यूज़ करना था विजुअल स्टूडियो का command prompt, C D slash and then C D C programming और उसके बाद सी एल एस। अब मैं यहाँ पे C L test code dot C, ये कंपाइल हुआ और इसको अब मैं एग्जीक्यूट करा के देखूंगा। Test code dot E X C use करना था मुझे, ठीक है। यू आर वेलकम, बिकॉज सारी कंडीशंस मेरी ट्रू हो गई, यहाँ पे सारी कंडीशंस ट्रू हो गई। मान लीजिए मेरे पास टीसी नहीं थी तो मैंने जीरो कर दिया, टीसी रेडी नहीं थी, जीरो कर दिया, तो उस केस में क्या होगा, अब मैं इसको दोबारा कंपाइल करता हूँ। I am doing again and again same mistake, so let me close this. ये चलाते हैं, you are not, you can not take admission till all conditions met. तो ये चीज़ यहाँ पे हो गई। तो यहाँ पे चारों कंडीशंस का ट्रू होना जरूरी था, या जितनी भी कंडीशंस दी हैं उन सबका ट्रू होना जरूरी है, ठीक है। अब इससे पहले कि थोड़ा इसको और डिटेल में डिस्कस करें, आइए इफ कंडीशन के बारे में कुछ बारे, बारे में कुछ बातें मैं आपको बता देता हूँ। इफ के अंदर पहला नोट बनाइए, इफ के अंदर anything, anything other than zero is true. जैसे इसके अंदर अगर आप लिखते हैं, जैसे आपने लिखा था B T C ready is equal to one, तो उसको वो क्या रिटर्न करता है, वन रिटर्न करता है। तो वीडियो में देखा होगा आपने कि अगर कंडीशन ट्रू है तो वन रिटर्न होगा, वन का मतलब ही ट्रू होता है, ठीक है। लेकिन इफ कंडीशन में किसी भी चीज को जो कि अदर देन जीरो है, इवन माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री भी है ना, तो भी ये ट्रू है। अगर आप इसको माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री लिखोगे और यहाँ पे प्रिंट एफ करोगे, ठीक है, हेलो इनसाइड इफ, तो ये काम करेगा, ये ट्रू है क्योंकि anything other than zero is true. ये आप नोट करके रख लीजिए, anything inside, anything other than zero inside if condition zero for if condition is true, is considered true.
ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री, अगर आप इसको कंपाइल करें और आप एग्जीक्यूट करा के देखें टेस्ट ई एक्स सी, तो हेलो इनसाइड इफ ये आ गया, राइट। तो अगर आप इसको कितना भी बड़ी वैल्यू दे दें, कुछ भी दे दें, अगर ये ज़ीरो नहीं है तो ये हमेशा ट्रू की तरह बिहेव करेगी। ठीक है, हेलो इनसाइड इफ, केवल और केवल ज़ीरो वही फॉल्स होता है, केवल ज़ीरो ही फॉल्स की तरह कंसीडर किया जाता है। यहाँ पे आप देखिए अब आएगा आपका, कुछ नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि इफ कंडीशन के अंदर ही गया ही नहीं। जब गया नहीं तो इसने प्रिंट नहीं किया, सीधे रिटर्न हो गया, इसलिए ये ऐसा आया। तो इसको नोट कर लीजिए, anything other than zero for if condition is considered true, केवल और केवल जीरो को ही फॉल्स कंसीडर किया जाता है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। ये बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, कई बार ये पूछ लिया जाता है तो कंफ्यूज होते हैं लोग, बट हाँ इसको आप ध्यान रखिएगा, other than zero everything is true. ठीक है, अब देखते हैं एंड कंडीशन, एंड ऑपरेटर के बारे में, थोड़ा सा एंड ऑपरेटर को समझते हैं डिटेल में। ठीक है, सपोज करो आपने यहाँ पे लिया इंट के, ठीक है, इंट के इज इक्वल टू, यहाँ पे आपने ले लिया ए बी सी लेते हैं, int A is equal to आपने लिया ten, int B is equal to लिया आपने twenty, int C is equal to आपने लिया थर्टी, इतनी चीज़ें आपने ले ली हैं। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इंट आर ले रहा हूँ रिजल्ट के लिए। इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, A double equals ten and B double equals twenty and C double equals thirty, ये मैं चेक कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये रिजल्ट क्या आएगा, क्योंकि ए दस के बराबर है ट्रू है, बी दस, बी बीस के बराबर है ट्रू है, सी तीस के बराबर है ट्रू है। जब तीनों ट्रू हैं एक साथ तो क्या होगा, ये ट्रू ही रिटर्न करेगा। ठीक है, ये ट्रू ही रिटर्न करेगा और आर की वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी। तो इसको अगर मैं ऐसे देखूं, print, print F percentile D और यहाँ पे मैं आर लिख दूं, सो इट विल प्रिंट वन, यानी ट्रू प्रिंट करेगा। प्रिंट एफ, यहाँ पे सेमीकोलन लगाना भूल गया मैं। So let me do this thing and now test code dot E X E, ये वन आ गया बिकॉज ये वन है, ये सारा कुछ ट्रू है इसलिए ट्रू हो गया। अगर मैं यहाँ पे बी प्लस प्लस कर दूं, यहाँ पे ए प्लस प्लस कर दूं, यहाँ पे सी प्लस प्लस कर दूं, राइट, अगर मैं इतनी चीजें कर दूं तो क्या होगा, अब कंपाइल करता हूँ, अभी भी ये वन आ रहा है। क्यों? क्योंकि ए प्लस प्लस का मतलब क्या है, पोस्ट इंक्रीमेंट ऑपरेटर है। पिछला वीडियो याद कीजिए, ये पोस्ट इंक्रीमेंट ऑपरेटर है, इसलिए पहले असाइनेशन होगा ए का ए में, यानी ए में दस ही आएगा, उसके बाद इंक्रीमेंट होगा, यानी अगली लाइन पे, ठीक है, अगली लाइन पे ए इलेवन होगा, इस लाइन पे ए इलेवन नहीं होगा। अगली लाइन पे बी ट्वेंटी वन होगा, इस लाइन पे नहीं होगा, अभी भी ये ट्वेंटी ही रहेगा, क्योंकि पोस्ट इंक्रीमेंट का मतलब होता है पहले तो असाइन करो उसके बाद इंक्रीमेंट करना। तो असाइनेशन पहले ही हो चुका है, यानी बी की वैल्यू पहले ही बीस हो चुकी है, बीस की बीस ही रह गई है, इस वजह से B plus plus equal to double equals to twenty ये ट्रू हो गया है। ठीक है, अब हम एक छोटी सी खुराफात कर देते हैं, केवल यहाँ पे कर देते हैं प्लस प्लस ए, ठीक है, प्लस प्लस ए यहाँ पे कर दिया हमने। अब क्या आएगा, पॉज कीजिए, सोचिए क्या आएगा। ठीक है, आएगा यहाँ पे फॉल्स। क्यों? क्योंकि प्लस प्लस का मतलब है पहले इंक्रीमेंट कर दो और वैल्यू असाइन भी कर दो। पहले इंक्रीमेंट किया तो क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू इलेवन हो जाएगी और साथ में क्या हो जाएगा, असाइन भी हो जाएगी वो वैल्यू। तो ए यहाँ पे इलेवन हो चुका है, क्योंकि ए इलेवन हो चुका है तो प्लस प्लस एट ओवरऑल इलेवन बन चुका है इसी लाइन पे। जब ये इलेवन बन चुका है तो क्या ये ट्रू होगा? नहीं होगा। ठीक है, तो जब ये ट्रू नहीं होगा तो यहाँ पे ये फॉल्स हो जाएगा। फॉल्स होने की वजह से क्या होगा, ये तीनों कंडीशंस ट्रू नहीं हुई, तीनों को तीनों को फॉल्स होना, ट्रू होना जरूरी है। एंड कंडीशन के केस में सबका सब ट्रू होना जरूरी है। ठीक है, क्योंकि ये तीनों ट्रू नहीं है, एक इसमें से फॉल्स हो गई, इसलिए क्या होगा, ये फॉल्स हो जाएगी। ठीक है, जीरो हो गया। ठीक है, इस वजह से यहाँ पे क्या आएगा, ये जीरो आएगा, ये प्लस प्लस ए की वजह से। ठीक है, अब एक चीज और देखते हैं, ये आपने नोट कर लिया, इसको इसको आपने समझ लिया। ये एक्सरसाइज, इस तरह के क्वेश्चन बहुत घुमा फिरा के आते हैं, ये प्लस प्लस ए करके, बी प्लस प्लस करके, ये जो मैंने लिखा है ना, ये एक्सरसाइजेज मैं इसीलिए करा रहा हूँ। सबसे जो टेढ़ी एक्सरसाइजेज होती है ना, जो पूछी जाती हैं, जो आपको परेशान कर देती हैं, जो देख के लगता है यार ये क्या अजीब सी चीज आ गई, वही चीज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, उसी से को लेकर के ही शुरू कर रहा हूँ। बाकी चीजें आपके लिए खिलौना बन जाएंगी, खेल बन जाएंगी। ठीक है, अब हम एक चीज और देखते हैं। ये एक ऑब्जर्वेशन आपने नोट कर लिया, इस चीज को आपने नोट किया, प्लस प्लस ए और इसको लेकर के इस तरह क्वेश्चन आते हैं, आप इसको ध्यान रखिएगा। अब एक काम और कर लेते हैं, चलिए इसी बीच में एक वेरिएशन और ले लेते हैं। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको मैं इलेवन कर देता हूँ और यहाँ पे माइनस माइनस ए करता हूँ। वो प्री डिक्रीमेंट है, यानी पहले घटा दो और असाइन भी कर दो। प्री डिक्रीमेंट आई होप कि आपने खुद से प्रैक्टिस किए होंगे, जैसे प्री इंक्रीमेंट और पोस्ट इंक्रीमेंट है, वैसे ही प्री डिक्रीमेंट और पोस्ट डिक्रीमेंट के एक्सरसाइज आप कर सकते हैं। इंक्रीमेंट बढ़ाता है, डिक्रीमेंट घटाता है, लेकिन रूल पोस्ट और प्री के लिए सेम है। ठीक है, तो माइनस माइनस ए जब आप करेंगे तो क्या होगा, ये ग्यारह था, ग्यारह से दस होगा और दस होकर के असाइन भी हो जाएगा ए में, तो माइनस माइनस ए दस होकर के असाइन हो गया। इस वजह से क्या होगा, ये पूरा का पूरा स्टेटमेंट क्या होगा, ट्रू हो जाएगा।
अब इसको चला के देखिए, यहाँ पे फिर से वन आएगा क्योंकि माइनस माइनस ए इलेवन से ये टेन हो जाएगा यहीं पे, इसलिए ये टेन ये ट्रू होगा, ये दोनों तो ट्रू है ही, इस वजह से ये पूरा का पूरा ट्रू हो जाएगा और यहाँ पे इसीलिए वन रिटर्न करेगा। ठीक है, अच्छा अभी एक काम और करते हैं। हम लोगों ने ये पढ़ा था, समझा था कि जो पहला, अ, अ, जो ये, अ, पोस्ट इंक्रीमेंट है वो पहले असाइन करेगा उसके बाद बढ़ाएगा। इसका मतलब इस लाइन पे तो नहीं बढ़ाया, बट अगली लाइन पे तो बढ़ जाना चाहिए। तो यहाँ पर जो चीज़ हुई है, यहाँ पर जो चीज़ हुई है इसमें म-, अ, double minus A equal to ten, and B plus plus twenty, ये सब ऑपरेशन इसने चेक करके देखे होंगे। जब इसने सब चेक करके देखे होंगे तो सबको बढ़ा दिया होगा, यहाँ नहीं बढ़ाया होगा लेकिन अगली लाइन पे तो बढ़ा ही दिया होगा। तो अगली लाइन पे तीनों को प्रिंट करके देखते हैं। ठीक है, ए की value comma B percentile D की value comma C percentile D, तीनों की वैल्यू, और फिर उसके बाद सबसे लास्ट में आर की वैल्यू, आर परसेंटाइल डी। ठीक है, इंसर्ट लग रहा है, प्रेस हो गया है, somehow I have pressed inserts, let me see insert कहाँ है। हम्म, ठीक है, तो यहाँ पे हम आते हैं। अब यहाँ पर A B C and R, ये चारों वैल्यूज यहाँ लिख देते हैं और उसके बाद अब देखते हैं कि क्या होता है। ठीक है, so let me compile it और रन इट। ए की वैल्यू टेन है, बी की ट्वेंटी वन हो गई, सी की थर्टी वन हो गई और आर की वन हो गई, राइट। यानी अगली लाइन पे इसने ए, ये, ये, ए की वैल्यू तो यहीं पे टेन कर दी थी, लेकिन बी की वैल्यू अगली लाइन पे ट्वेंटी वन हो गई और सी की वैल्यू अगली लाइन पे थर्टी वन हो गई। लेकिन अगर मान लीजिए मैं इसको ऐसे कर दूं तो आपको पता ही है कि ये फॉल्स हो गया overall. Minus minus A is equal to eleven नहीं होगा क्योंकि minus minus A pre decrement तो इसको दस बना देगा और ए में असाइन भी कर देगा। तो जब ये असाइन भी कर देगा तो ये तो फॉल्स हो जाएगी। जब ये फॉल्स हो जाएगी तो ये पूरी की पूरी कंडीशन भी फॉल्स होगी। कोई भी एक कंडीशन फॉल्स हो गई तो पूरा का पूरा फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, अब इस कंडीशन में क्या आएगा, B plus plus C plus plus और माइनस माइनस ए, ये इनकी वैल्यूज क्या प्रिंट होंगी। तो एक बार पॉज कीजिएगा और देखिएगा कि क्या प्रिंट होंगी। ठीक है, आपको अगर ये लग रहा है कि B plus plus C plus plus अगली लाइन पे ये ट्वेंटी वन और थर्टी वन ही प्रिंट होंगे तो आप गलत हैं। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ क्यों होगा ऐसा। यहाँ पे देखिए, लेट मी शो यू, यहाँ पे नीचे आते हैं और यहाँ पे आप देखिए ए दस है जो कि सही है क्योंकि प्री डिक्रीमेंट था तो ये तो दस कर देगा। लेकिन जो दूसरी कंडीशन है बी प्लस प्लस, इसको तो ट्वेंटी वन कर देना चाहिए, तो नहीं किया इसने। सी प्लस प्लस इसको थर्टी वन कर देना चाहिए था, क्यों नहीं किया इसने।
रीजन आप फिर एक नए नोट की तरह लिख लीजिए, this is again a note. ये नोट ये है, अगर कोई भी एक कंडीशन फेल हो जाती है, कोई भी एक कंडीशन इफ कंडीशन में एंड ऑपरेटर के साथ, इफ कंडीशन में एंड ऑपरेटर के साथ अगर कोई भी एक कंडीशन फेल हो जाती है तो उस केस में उसके आगे का कोई भी कंडीशन चेक नहीं होता, और उस आगे की कंडीशन में अगर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है तो वो भी परफॉर्म नहीं होगा। बट ऑब्वियस, ऑब्वियसली वो परफॉर्म नहीं होगा, क्योंकि अगर पहला स्टेटमेंट फॉल्स हो गया तो बाकी को तो ट्रू होने से मतलब ही नहीं, अगर हो भी गया तो हम ट्रू तो देंगे नहीं, इसलिए दूसरे को भी वो चेक नहीं करता आगे चल के। इसलिए जहां पे हमारा स्टेटमेंट फॉल्स हो जाता है इफ कंडीशन के अंदर विथ एंड ऑपरेटर, अगर एंड ऑपरेटर लगा है तो आगे की कंडीशंस चेक ही नहीं होंगी, और आगे की कंडीशंस अगर चेक नहीं होंगी तो आगे की कंडीशंस में कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा हो, कैसा भी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा हो, असाइनेशन का हो, कुछ भी हो, फिर वो परफॉर्म नहीं होगा, राइट, वो ऑपरेशन परफॉर्म नहीं होगा, राइट। तो इस वजह से आपके बी और सी वैसे ही रह गए, लेकिन माइनस माइनस ए क्योंकि ये पहली कंडीशन थी, इसको तो चेक होना ही था, तो इसलिए एग्जीक्यूट हो गया, इसलिए ये टेन हो गया, ठीक है। इसलिए ये तो एग्जीक्यूट हो गया, लेकिन ये दोनों एग्जीक्यूट नहीं हुए। जब ये दोनों एग्जीक्यूट नहीं हुए तो इस वजह से B plus plus twenty one अगली लाइन पे और C plus plus thirty one अगली लाइन पे नहीं बना। इनफैक्ट यहाँ पे कुछ भी परफॉर्म नहीं हुआ इसके बाद, यहीं से काम खत्म हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से सारे काम होते हैं इसमें। अब एक चीज और देखते हैं, यहां पे हमने कर दिया B plus plus is equal to, पहले वाली कंडीशन को ट्रू कर दिया टेन, बी प्लस प्लस को भी ट्वेंटी कर दिया, सी प्लस प्लस को हमने क्या कर दिया थर्टी वन कर दिया, हमने ये कर दिया, नहीं नहीं सी प्लस प्लस वन को थर्टी वन नहीं किया, सी प्लस प्लस को थर्टी ही रहने दिया, बी प्लस प्लस को ट्वेंटी वन कर दिया, ठीक है। अब क्या आएगा, माइनस माइनस ए, ये तो टेन हो ही जाएगा क्योंकि पहले डिक्रीमेंट किया और असाइन भी कर दिया, तो ये तो टेन हो ही जाएगा। लेकिन जो दूसरा है B plus plus equal twenty one, वो चेक होगा, पहला अगर ट्रू होगा तो दूसरा चेक होगा, अगला जो एंड के साथ जुड़ा हुआ है ना वो चेक होगा अगर पहला ट्रू हो गया तो। तो इसके ट्रू होने पर ये चेक होगा, चेक होने पर ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि ये तो ट्रू हो ही नहीं सकता, बी प्लस प्लस अभी तो असाइन होगा तो बी सी रहेगा, इसलिए ये तो फॉल्स हो जाएगा। जैसे ही फॉल्स होगा ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा। जब ये एग्जीक्यूट नहीं होगा तो यहां तक जो भी ऑपरेशन हुए हैं सब सही चलेंगे, ये इसके आगे के ऑपरेशन नहीं चलेंगे, ठीक है। इसलिए जब आप यहां प्रिंट करोगे तो यहां पर बी की वैल्यू क्या आएगी, बी की वैल्यू, क्योंकि ये ऑपरेशन परफॉर्म हुआ है, पहला ट्रू था तो ये ऑपरेशन परफॉर्म हुआ है, इसको चेक करना पड़ा। जब इसको चेक करना पड़ा तो क्या हुआ, इस बी प्लस प्लस ने इसको क्या किया, इस लाइन पे तो ट्वेंटी नहीं, ट्वेंटी वन नहीं बनाया, लेकिन अगली लाइन पे तो ट्वेंटी वन बना ही देगा। इसलिए क्या होगा, ये यहाँ पे बी प्लस प्लस को 21 बना देगा, सी को 30 ही रहने देगा क्योंकि सी के साथ कुछ भी नहीं होगा, बिकॉज यहीं से ये रोल खत्म हो जाएगा काम। जैसे ही फेल होता है उसके आगे एंड कंडीशन में जो कुछ लिखा हो वो नहीं चलता, लेकिन जहां तक पास होती रहती है एंड कंडीशन वहां तक सारे ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो अब आप इसको चला के देखिए, सॉरी मैं इसको दोबारा कंपाइल करता हूँ, दोबारा कंपाइल करना पड़ेगा और दोबारा कंपाइल करने के बाद हम देखते हैं। आप देखिए बी को 21 कर दिया, सी वहीं पे रह गया 30 पे ही, आर जो है 0 आ गया क्योंकि फॉल्स हो जाएगा, ओवरऑल कंडीशन फॉल्स हो गई। तो इसीलिए इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखिएगा, इस तरह क्वेश्चंस बहुत आते हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कर दूं b is equal to twenty one, c is equal to thirty, तो क्या होगा? ये आपको पता है कि कंपैरिजन ऑपरेटर नहीं है, असाइनमेंट ऑपरेटर है। अगर असाइनमेंट ऑपरेटर है बी की वैल्यू क्या कर देगा, 21 कर देगा। और आपको पता ही है कि अदर देन जीरो कुछ भी हो वो ट्रू है इफ कंडीशन के अंदर, तो ये भी ट्रू हो गया। बी के अंदर 21 आ गया तो ये भी ट्रू हो गया क्योंकि other than zero everything is true. यहाँ पे सी इक्वल टू, ध्यान दीजिएगा ये इक्वल टू ऑपरेटर है, डबल इक्वल टू नहीं है, इस वजह से ये भी क्या हुआ, सी को इसने 30 बना दिया और other than zero anything is true, इसलिए ये भी ट्रू हो गया। तो true true true, everything is true. और वैल्यू क्या प्रिंट होगी यहाँ पे, यहाँ पे वैल्यू क्या क्या प्रिंट होगी भाई, सी को असाइन किया है आपने 30, राइट, तो सी की वैल्यू 30 असाइन होगी। बी को आपने 21 असाइन किया है तो बी की वैल्यू 21 असाइन हो जाएगी। और माइनस माइनस ए ये तो 10 है ही, तो ये 10 अगली लाइन पे 10 ही रहेगा, राइट। यहाँ पे 10 हो चुका है पहले ही, ये पहले 11 था, यहाँ पे 10 हो चुका है। तो आप इसको चला के देखिए, पहले हम सेव कर लेते हैं, नहीं तो किसी तरह की कंफ्यूजन ना रह जाए। ठीक है, अब हम आते हैं test code dot E X E. यहाँ पे आप देख सकते हैं 21, 30 और r is equal to 1, result तो 1 आएगा ही क्योंकि anything other than 0 is true. 21 भी हुआ तो ये ट्रू हो गया, सी 30 हो गया तो ये भी ट्रू हो गया। इसलिए इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा कि जब भी आप कंपैरिजन करें बड़ी वैल्यू का, जैसे यहाँ पर भी मैंने गड़बड़ किया हुआ है, इस 10 को यहाँ रखना चाहिए था, 10 double equals to minus minus A, ऐसे करने पे हमारा एक अच्छी प्रोग्रामिंग प्रैक्टिस हो जाती है जहाँ पे इंश्योर करते हैं कि हम गलत कंपैरिजन ना कर बैठें, कंपैरिजन की जगह हम इक्वल टू ऑपरेटर का यूज ना कर बैठें गलती से। ठीक है, इन अ हरी। तो आइए देखते हैं आ, क्या आउटपुट इसका आया था, क्या आउटपुट था ये। आई थिंक इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत मुझे नहीं है, and this is fine. So इसको आप करके देखिएगा और बहुत से एक्सरसाइजेज आप एंड कंडीशन पे करके देखिएगा। कल जो है बाकी के बचे हुए ऑपरेटर्स जो यहाँ से लेकर के निगेशन तक है, इन सबको हम देखेंगे और उसके बाद इफ कंडीशंस को और थोड़ा सा एलेबोरेटिव मैनर में चेक करेंगे कि क्या-क्या उसके फॉर्म्स होते हैं इफ कंडीशन के, कैसे कैसे यूज किए जाते हैं। लेकिन हाँ, असली चीज़ ये है, ये जो लॉजिकल ऑपरेटर है ना, इनकी अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी है, right. Anything other than zero zero, sorry is true. ठीक है, यहाँ पे अगर मैं एक छोटा सा और कर लेते हैं जाते जाते, यहाँ पे अगर मैं जीरो कर दूं तो क्या आएगा, कुछ आएगा? सी इज इक्वल टू यहाँ पे मैं थर्टी वन, थर्टी थ्री कर दे रहा हूँ, कुछ होगा? क्या आउटपुट आएगा? Can you guess? इसको रन कराते हैं, गेस करिए, साथ में आउटपुट देखिए, थोड़ी देर पॉज कर लीजिएगा सो that आप सही से आउटपुट देखें, बेईमानी ना करें। तो मैंने इसको कंपाइल कर दिया, अब इसको बिल्ड करके, आ, सॉरी बिल्ड कर दिया और अब मैं इसको चलाता हूँ। ठीक है, आर की वैल्यू क्या आ गई? जीरो आ गई और सी की वैल्यू थर्टी ही रह गई, सी की वैल्यू थर्टी थ्री असाइन नहीं हुई। I hope आपकी समझ में आया होगा कि क्यों असाइन नहीं होगी, क्योंकि बी इक्वल टू जीरो करने पे बी की वैल्यू जीरो हो गई। जब बी की वैल्यू जीरो हो गई तो ये तो ट्रू था, लेकिन यहाँ पे आते ही बी जीरो होते ही यहीं पे सब कुछ रुक जाएगा। एंड कंडीशन में जहाँ तक सब कुछ ट्रू होता है बस वहीं तक सारे ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं, उसके आगे कुछ परफॉर्म नहीं होता, कोई चेक परफॉर्म नहीं होता। तो ये वाला जब जैसे ही फेल होता है वैसे ही C is equal to thirty three वाला ये चलेगा ही नहीं, क्योंकि ये चलेगा ही नहीं तो जो वैल्यू सी की पहले थी थर्टी वही बनी रहेगी। इसी वजह से आपने देखा होगा कि सी की वैल्यू यहाँ थर्टी ही आती है, बी जीरो हो चुका है। ठीक है, I hope आपको समझ में आया होगा। इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं जब आप बैठेंगे कहीं एग्जाम देने, कहीं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे या कुछ भी आपसे पूछा जाता है या एग्जामिनर, सॉरी आपका जो एग्जामिनर आता है या फिर आप इंटरव्यू में बैठते हैं, तो वहाँ पे इस तरह के क्वेश्चंस अगर आपके सामने आते हैं तो until you are clear with your concepts you can not answer these questions. ठीक है, इसलिए आप इसको बड़े ध्यान से समझिए और बड़े ध्यान से इन प्रैक्टिसेस को करिए। उसके बाद अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, देखेंगे इफ कंडीशंस के साथ और क्या-क्या हम कर सकते हैं, कैसे कैसे किस किस फॉर्म में इफ कंडीशंस एग्जिस्ट करती हैं। ठीक है, तो इसी के साथ आप सबसे मैं विदा लेता हूँ। Have a nice day.